Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir Unlimited Study Zone. So exam special classes कह लीजिए, एग्ज़ाम फास्ट कह लीजिए इसको। ओके, एग्ज़ाम फील क्लासेस भी कहता हूँ मैं इन क्लासेस को। इसमें आप सभी का स्वागत है और इसमें मैं एग्ज़ाम से रिलेटेड चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं कराता हूँ। तो पिछले क्लास में आपको मैंने यहाँ तक करा दिया था, क्वेश्चन नंबर 24 तक। क्वेश्चन नंबर 25 भी आपको मैंने करा दिया था कि अगर प्योर वाटर भरा हुआ है तो बताइए कैसे होगा। तो यदि साइज़ ऑफ ऑरिफिस पे डिपेंड नहीं करता है, वेलोसिटी क्या रहेगी, सेम रहेगी, है ना। फिर उसके बाद मैंने बताया था कि यदि आप इसके अंदर कोई दूसरा लिक्विड भी भर देते हैं तो डेंसिटी बढ़ने से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। शुगर सोल्यूशन यदि आप भर देते हैं तो भी ये सेम रहेगा। ये क्वेश्चन भी कर लिया। Property of viscosity is not it found in single found in solids, why? तो मैंने बताया था कि because there is no relative motion between these layers. तो ये भी क्वेश्चन हम कर चुके थे। एक्सप्लेन वाई वाला क्वेश्चन भी क्वेश्चन नंबर वन हम कर चुके थे लास्ट क्लास में, याद है आप लोगों को, जिसमें मैंने बताया था कि एटमॉस्फेयर से ऊपर जाने पर, सॉरी अर्थ से सरफेस से ऊपर जाने पर बड़ी तेजी से हमारी जो डेंसिटी होती है बदलती है, जिसके कारण atmospheric pressure by the formula P equal to rho G H, है ना, या एट जी डी जी भी बोलते हैं, रो को इन लोगों ने डी कर दिया है तो वो डिक्रीज होता जाता है। क्लियर है ना। देन इसके बाद इसका सेकंड था कि भाई हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो होता है वो स्केलर क्वांटिटी होती है, जबकि ये फोर्स से बना हुआ है। तो मैंने बताया था कि ये इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। इस क्वेश्चन को हम बाद में करेंगे, तो इसको भी हम ड्यू मार देते हैं, इसको हम बाद में करेंगे, देखेंगे, अभी आगे बढ़ते हैं। देन इसके बाद ये देख लिया था आप लोगों ने, explain surface tension of a liquid is independent of the area of the surface, ये भी देख लिया। और इसके बाद वाला एरिया की बॉल्स जो होती हैं, जो बूंद होती है, वो स्फेरिकल क्यों होती है। फिर मैंने बताया why to keep a piece of paper horizontal you should blow air over not under it, आपको ऊपर से हवा फेंकनी पड़ेगी सामने से। And when we try to close a water tap with our finger, fast jet of water gush through the openings between our fingers, ये मैंने बताया था। ये एक बार मैं फिर से बताना चाहता हूँ, ये वाला जो क्वेश्चन है कि जब आप इसको ओपन करते हो तो पानी को जो यदि आप दबा लेते हो नल को तो तेज़ी से पानी क्यों आता है। आपने देखा होगा वाटर टैप होती है ना, ये वाटर टैप है भाई साहब, और आपने इतने एरिया पे उंगली रख दी अपनी, क्या रख दी भाई साहब, अपनी उंगली रख दी, ठीक है ना जी, ये आपने उंगली से इसको दबा दिया है तो पानी बहुत तेज़ी से गश करता है, ठीक है ना, पानी बहुत तेज़ी से गश करेगा, बहुत तेज़ी से निकलेगा। बेटा इसका कारण क्या है, इसका कारण है इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, मगर इसके लिए एक शर्त है जो आपको पता होना चाहिए। देखिए मैं उस शर्त की आपके सामने बात कर रहा हूँ कि वो, वो रीज़न क्या है। जैसे कि ये आपके पास में पानी जा रहा है, ये देखिए ये, ये आपके पास में सटक है और इस सटक से आपका पानी जा रहा है, ठीक ना। और क्या कंडीशन है भाई साहब कि पानी जाए बिल्कुल यहाँ से बिना रोके टोके निकलता रहे पानी, तो और यदि आप उंगली रखते हैं तो पानी की वेलोसिटी तेज हो जाती है। क्यों हो जाती है, रूल क्या होता है इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी का? इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी का रूल होता है कि v अपॉन टी जो होता है वो बेटा होता है कांस्टेंट। क्या होता है, v upon T constant. V मतलब वॉल्यूम और टी मतलब पर यूनिट टाइम, मतलब वॉल्यूम पर यूनिट टाइम, मतलब पर यूनिट टाइम में जो पानी का वॉल्यूम निकलता है वो कांस्टेंट होता है। मतलब यदि एक सेकेंड में आप कहो यदि 50 एम एल पानी निकलेगा, कितने एम एल, 50 एम एल, तो इसका मतलब एक सेकेंड में 50 एम एल ही निकलेगा, चाहे आप जो करना हो कर दो।
पचास।
समझ गए ना? एक सेकंड में 50 एमएल ही निकलेगा। तो बात कुछ ऐसी है कि भाई रूल ये था कि एक सेकंड में 50 एमएल तो निकलेगा ही निकलेगा। अब आपने क्या करा, गेट छोटा कर दिया। आपने क्या कर दिया, गेट छोटा, बट निकलना एक सेकंड में 50 को, भैया तो जब आप गेट छोटा कर दोगे तो लोग इस, अपनी स्पीड बढ़ा लेंगे ना, तो निकलेंगे कितने, 50 ही निकलेंगे, बस अपनी स्पीड बढ़ा लेंगे।
गेट छोटा। Yes sir.
तो वही यहाँ पे हो रहा है। तो वी अपॉन टी क्या है, कांस्टेंट है। वॉल्यूम पर यूनिट टाइम क्या है, कांस्टेंट है।
Constant.
अब मैंने बताया था कि भाई साहब वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम होता है area into length, area into length upon कितना, टाइम, और लेंथ अपॉन टाइम को हम क्या बोलते हैं, वेलोसिटी, यानी कि area into velocity equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट।
Length. Time. Velocity. Constant.
क्लियर है?
Yes.
अब एरिया इंटू वेलोसिटी दो चीज़ों का प्रोडक्ट एकदम कांस्टेंट है, तो यदि एक घटेगा तो दूसरे को क्या होना पड़ेगा, बढ़ना पड़ेगा, इसीलिए वेलोसिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है।
बढ़ेगा। बढ़ इंक्रीज हो जाता है।
क्या हो जाती है, इंक्रीज। तो इस प्रोसेस के पीछे कौन सा इक्वेशन है, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी। कौन सी इक्वेशन है, equation of कंटिन्यूटी।
Equation of continuity.
और इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी को हम लिखते हैं, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी को हम लिखते हैं A into V equal to constant, A into V equal to constant, जिसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं A one V one equal to A two V two.
Constant.
जब आप न्यूमेरिकल करेंगे तो पहले से पहले सीन में एरिया ए वन है तो वेलोसिटी वी वन है, दूसरे में आपने एरिया बदल दिया ए टू कर दिया तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वी टू हो जाएगी।
V two.
आई बात समझ में?
Yes sir.
तो बस यहाँ पर यही लिखा गया है कि when we try to close the water tap with our fingers, the area will of the, the area for the flow of liquid decreases. Area क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। According to the principle of continuity A V equal to constant होता है। Here A is for area, V for velocity, V for, याद रखना कैपिटल वी वॉल्यूम को शो करता है, कैपिटल वी किसको शो करेगा, वॉल्यूम को, और स्मॉल we हमारे चैप्टर में किसको शो करेगा, वेलोसिटी को।
Velocity. Volume को।
तो A into V equal to constant. Obviously if area decreases then velocity increases, thus the velocity of the flow of the liquid increases and fast jet of water gush through the opening between, between our finger. इसलिए जो पानी होता है वो हमारी फिंगर के बीच से बहुत तेजी से निकलता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बेटा क्लियर हो गए ना ये?
Yes sir.
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number five, explain the construction and working of the hydraulic lift. Hydraulic lift की यदि मैं सिंपल सिंपल थ्योरी की बात करूं तो मैं आपको बता देता हूं हाइड्रोलिक लिफ्ट की सिंपल सी थ्योरी क्या है। हाइड्रोलिक लिफ्ट ये कहता है कि भाई प्रेशर जो होता है वो इक्वली ट्रांसफर होता है। ये देखो, प्रेशर जो होता है वो कैसा ट्रांसफर होता है, इक्वली ट्रांसफर हुआ करता है।
Equally transfer.
ओके, ये देखिए, तो यहाँ पर आपके पास में प्रेशर मान लीजिए आपने ट्रांसफर, यहाँ से कोई पिस्टन है, इधर से आपने प्रेशर पी लगाया, कितना लगाया प्रेशर पी, तो यहाँ पे भी कितना डिस्ट्रीब्यूट होगा, पी ही डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब you know pressure जो होगा इक्वल जाएगा, यहाँ पे प्रेशर जो होगा वो क्या जाएगा, इक्वल जाएगा, ठीक है ना।
Equal जाए।
तो प्रेशर आपने यहाँ पे से कोई लिक्विड को दबाया इधर से, तो इसका एरिया कितना है, ए है, और आपने फोर्स कितना लगाया, एफ वन। तो you know कि प्रेशर इज इक्वल टू होता है फोर्स अपॉन कितना, एरिया। सो यहाँ से F one P one equal to P initial या P first place equal to P second place, जितना फर्स्ट प्लेस में होगा उतना सेकेंड प्लेस में होगा। क्लियर?
Yes sir.
फ़र्स्ट प्लेस में कितना होगा? F one upon A one की फॉर्म में, और सेकेंड फॉर्म में कितना जाएगा? F two upon A two. Clear हो गया?
Yes sir.
हमको यहाँ पे फोर्स अगर ज़्यादा चाहिए है, यहाँ पे हमको बाहर तरफ़ का, यदि एक प्लेटफॉर्म ये लगा हुआ है तो इसमें नीचे ये फोर्स इस पर बाहर की तरफ़ लगेगा एफ टू। क्लियर है?
Yes sir.
अब देखिए भाई साहब, तो यदि मैं देखूँ F two is equal to कितना हो जाएगा, तो F two is equal to F one और मल्टीप्लाई बाई ए टू ऊपर चला जाएगा, ए टू डिवाइडेड बाई कितना? ए वन।
A one.
मतलब यदि मैं इस चीज़ की वैल्यू बढ़ाते जाऊँ, इस चीज़ की वैल्यू बढ़ाते जाऊँ तो F2 मेरा ऑटोमेटिकली बढ़ता जाएगा।
बढ़ाते
मतलब जो फोर्स सेकेंड प्लेस पर है, जो सेकेंड दूसरी जगह पे जो फोर्स मिल रहा है हमको, वो F1 का मल्टीप्लायर है, और F1 का कितना मल्टीप्लायर है? A two upon A one.
A one.
यदि मैं A2 बड़ा कर दूं और A1 बहुत कम रहे तो ये जो फ्रैक्शन है वो क्या आएगा? बहुत बढ़ के आएगा। क्या आएगा? बहुत बढ़ के। तो इस तरीके से F2 की वैल्यू क्या हो जाएगी? बहुत ज़्यादा हो जाएगी। क्या हो जाएगी? बहुत ज़्यादा।
ज़्यादा हो जाएगी।
कब? जब A two upon A one क्या हो? बहुत बड़ा हो। जब क्या हो?
बहुत बड़ा हो बड़ा हो।
बहुत बड़ा हो। और ये कब होगा? जब whenever A two is greater than A one.
A one.
मतलब ये वाला प्लेटफॉर्म आप बड़ा कर दीजिए और ये वाला प्लेटफॉर्म आप क्या कर दीजिए?
छोटा।
छोटा। तो यहाँ पर आपको जो फोर्स मिलेगा वो ज़्यादा मिलेगा, जो F2 मिलेगा वो क्या होगा?
ज़्यादा।
ज़्यादा मिलेगा। इसी को बोलते हैं, इस कंसेप्ट को बोलते हैं हाइड्रोलिक लिफ्ट। क्या बोलते हैं इसको?
हाइड्रोलिक लिफ्ट।
मतलब कहने का मतलब ये कि यदि एक छोटा प्लेटफॉर्म है और यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा कूद रहा है, कल जो मैंने बताया था, है ना, तो और, और हाँ, और इसको आप कार, यहाँ छोटे बच्चे के कूदने से आप इसको कार को भी लिफ्ट कर सकते हैं, कार को भी लिफ्ट कर सकते हैं।
और या कार थी।
अब इसकी पूरी थ्योरी देखते हैं, तो मैंने ऊपर ऊपर से बता दिया। अब इस बिल्कुल सही बात है, फोर्स ज़्यादा रहेगा जिससे कि कार लिफ्ट हो जाएगी।
अच्छा, फोर्स ज़्यादा रहती इसलिए कार लिफ्ट हो जाती है।
देख लीजिए यहाँ पे, है ना, यहाँ पे फोर्स ज़्यादा रहेगा जिससे कि कार लिफ्ट हो जाएगी।
लिफ्ट हो जाएगी।
चलिए आइए देखते हैं। तो <clears throat> हाँ देखिए हाइड्रोलिक लिफ्ट, बस ये थ्योरी दी गई है। The construction of hydraulic lift is shown in the figure, है ना। In it there are two cylinder C one and C two of different area of cross section. बेटा दो सिलेंडर है यहाँ पे, एक सी वन है और एक सी टू है।
सी टू।
लेफ्ट वाले सिलेंडर को नाम दे दिया गया सी वन, राइट वाले सिलेंडर को नाम दे दिया गया सी टू।
सी टू।
देखिए लेफ्ट वाले का एरिया ए वन है और राइट वाले सिलेंडर का एरिया कितना है? ए टू है। साफ साफ दिख रहा है कि ए वन छोटा है और ए टू बड़ा है, है ना।
बड़ा है। Yes sir.
अब बड़ी वाली चीज़ में से जब आप छोटी वाली चीज़ को डिवाइड करते हो तो भैया बड़ा आता है, वन से बड़ा आता है। यस, बता दिया। Different area of cross section, these are interconnected by the means of narrow tube. और ये जो दोनों सिलेंडर हैं ये एक पतली ट्यूब से कनेक्टेड है। यहाँ से देखिए ये ट्यूब जो है ये इसको जोड़ करके जा रही है, दिख रही है आपको ट्यूब? ये दोनों सिलेंडर एक पतली ट्यूब से क्या है?
Yes sir.
कनेक्टेड है। ये देखिए यहाँ का प्रेशर यहाँ चला जाएगा, बिल्कुल ट्रांसफर हो जाएगा बड़ी ईजिली।
Connected है। Yes sir.
यस और नो?
Yes sir.
हाँ, प्रेशर क्योंकि जो होता है आपको पता था पास्कल लॉ से प्रेशर जो होता है बिल्कुल इक्वल ट्रांसफर होता है। Two frictionless water tight piston A and B are lifted in the means of narrow tube. दो पिस्टन लगे हुए हैं भाई साहब, ये देखिए एक पिस्टन ये है, पहला पिस्टन है ए, ये पहला पिस्टन है। क्लियर हो गया?
Yes sir.
ये पिस्टन इसको पूरा है, ये पिस्टन कहलाता है यहाँ तक का पूरा, इसको पिस्टन ए है। और दूसरा पिस्टन ये देखिए ये जो लगा हुआ है ये बी है, ये क्या है दूसरा पिस्टन बी। क्लियर हो गया? ये दूसरा पिस्टन बी लगा हुआ है। ये क्या रखा हुआ है? इसके ऊपर कुछ रखा हुआ है, कुछ सामान वामान रखा हुआ है जिसको अपन को लिफ्ट करना है, जिसको अपन को उठाना है, ठीक है ना।
Yes.
हम्म देखिए two pistons, two frictionless water tight pistons, water tight piston A and B are fitted in the cylinder C one and C two respectively. The area of cross section for the piston A is small, A का एरिया कम है, ओके, और बी का एरिया क्या है, बहुत ज़्यादा। The piston, the area of the piston B is quite large, quite large, जिससे A two upon A one की वैल्यू बहुत बड़ी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, बहुत बड़ी, बिकॉज ए टू बहुत बड़ा है।
बड़ी हो जाएगी।
The body is lifted is placed at the platform attach to the piston B. जिस बॉडी को लिफ्ट करना उसको आप बी के ऊपर, यानी कि इस वाले के ऊपर रख देंगे। ये देखिए आपने यहाँ पे कार रख दी, क्या रख दी यहाँ पे, Car B.
car.
The force is applied on piston A, ये देखिए आपने यहाँ पे फोर्स अप्लाई किया। सपोज यहाँ पे कितना फोर्स अप्लाई किया आपने, एफ वन। कितना फोर्स अप्लाई किया, एफ वन। क्लियर है भाई साहब, F one. The two cylinders are filled with the water. अब इन सिलेंडर के बीच में आप वाटर भर देंगे, क्या भर देंगे, वाटर।
वाटर।
देखिए क्योंकि आपको यहाँ से फोर्स को ट्रांसफर, प्रेशर को ट्रांसफर करना है। प्रिंसिपल, अब इसका प्रिंसिपल देखते हैं। ये आप ऊपर कंस्ट्रक्शन होगा। The hydraulic lift consist of the cylinder C one and C two, they are connected with the horizontal tube T, they are two air resistance, है ना, there are two air resistance pistons, यहाँ भी आप देख सकते हैं। There are two air resistance pistons P1 and P2 having their cross section area A1 and A2 respectively, such that A1, <clears throat> A1 solid A2, ये क्या लिखा हुआ है, such that A1, A1 less than A2 होगा, ठीक है ना, A1 is less than A2, ये गलत लिखा है भाई, सॉलिड वॉलिड कहाँ से आ गया, है ना। Area of, that is area of container C1, हाँ हाँ ठीक है, that is area of container C one is less than C two, मतलब इसका जो एरिया होगा ये छोटा होगा और इसका एरिया क्या होगा, ज़्यादा होगा। सी टू कंटेनर का एरिया क्या होगा, ज़्यादा।
ज़्यादा।
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
हाँ, अब भैया ये बताइए यदि एरिया इसका कम होगा तो इस पे प्रेशर कितना बनेगा। देखिए on piston P one F one is the applied force, then the applied pressure P, P first pressure कितना हो जाएगा बताइए, F one upon A one.
A one.
भैया प्रेशर पी वन ले लो इसको फर्स्ट प्लेस का। This pressure now go get transmitted to the container C two, है ना, so the liquid get gives an upward force. ये देखिए भाई साहब, इसकी वजह से यहाँ पर ये जो है, ये यहाँ से जो फोर्स जनरेट होगा, ये प्रेशर होगा, प्रेशर क्या बनाएगा, फोर्स, और ये फोर्स यहाँ पर ट्रांसमिट, प्रेशर ट्रांसमिट होगा, उस प्रेशर ट्रांसमिट होने की वजह से ऊपर फोर्स लगाई देगा। The pressure now get transmitted to the container C2 and so the liquid gives an upward force to the piston P2. इसकी वजह से लिक्विड एक पिस्टन को दूसरा फोर्स देगा। By the Pascal law pressure on the piston P2 equal to pressure on the piston P1। Pascal law ने क्या कहा था, जितना P2 पर प्रेशर होगा उतना किस पर प्रेशर होगा, P1 पर।
P one पे।
ओके, तो P2 पर प्रेशर कितना होगा भैया, F2 upon A2, F2 upon A2, और P1 पर प्रेशर कितना होगा, F1 upon A1, ठीक है ना।
A two. A one.
तो दोनों पर पिस्टन पे प्रेशर जो होंगे वो इक्वल होंगे, यानी इसको मैं अपनी तरफ से लिख देता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं F2 upon A2 is equal to F1 upon A1।
Yes sir. A one.
अब यहां से यदि मैं F2 को अकेले कर लूं तो F2 कितना बन जाएगा बोलिए, F1 multiply by A2 upon A1।
A one.
अब देखिए सीन क्या है, आप देखिए A2 upon A1, A2 बहुत बड़ा है, और ए वन छोटा है, जिसकी वजह से ये जो चीज़ आएगी ये बहुत बड़ी आएगी कि छोटी आएगी?
यस बहुत बढ़िया।
बहुत बड़ी आएगी। और इसके साथ मल्टीप्लाई किसका है? एफ वन का है। तो एफ वन का बड़े से मल्टीप्लाई होगा तो एफ टू जो आएगा आंसर में वो बहुत बड़ा आएगा कि छोटा आएगा?
बहुत बड़ा
बहुत बड़ा आएगा, है ना। मतलब कि F two is very very greater than F one, क्योंकि A two greater than A one है।
F one.
क्लियर है? सुनो तो लिखा देखिए A one less than A two, A one less than A two को भैया अच्छा लिखो कि A two greater than A one, दोनों एक ही चीज़ है।
Yes. A one.
Hence F two second force जो होगा फर्स्ट फोर्स से क्या होगा? ज़्यादा होगा।
ज़्यादा होगा।
मतलब आपने इस तरफ में हल्का सा फोर्स लगाया, छोटा सा फोर्स लगाया और उससे आपने एक बहुत बड़ा फोर्स प्राप्त कर लिया। कर लिया कि नहीं कर लिया?
Yes sir.
क्लियर हो गया?
Yes.
आपने छोटे फोर्स से बहुत बड़ा सा force. So by applying lesser force on a small area we get large force on larger area.
Areas.
This is the principle of hydraulic lift. This is the principle of hydraulic lift.
Lift.
भाई साहब यही आपका जो जेसीबी मशीन आती है ना, उसमें भी यही हुआ करता है कि उसमें छोटे से सिलेंडर में कम एरिया वाले में छोटा सा फोर्स लगाते हैं और बड़े एरिया वाले में ज़्यादा फोर्स प्राप्त कर लेते हैं। समझ में आ गया?
Yes sir.
यस। चलिए तो ये है हाइड्रोलिक लिफ्ट का प्रिंसिपल। अब आप इसको अच्छे से करिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Question number six, water on a clean glass surface tend to spread while mercury on the same surface tend to form drops, है ना। Put differently, water gets wet glass while mercury does not. देखो भैया ये क्या कह रहे हैं, ये इनका कहना है कि अगर आप एक कांच ले लो और कांच में आप पानी की बूंद डाल दो, क्या डाल दो? पानी की बूंद, तो थोड़े देर बाद देखोगे ये पानी की बूंद इसको गीला कर देगी। क्या कर देगी? पानी की बूंद इसको गीला।
गीला।
अब बट यदि आपने कांच वही ले लिया और कांच में यदि आपने मरकरी डाल दी तो ये मरकरी अपने आप को ऐसे गोल कर लेगी, सोचेगी कि मैं पानी से कम से कम छू पाऊँ, सॉरी कांच से कम से कम छू पाऊँ, और अपने आप को गोल गोल ऐसे अरेंज कर लेगी। समझ में आ गया?
Yes sir.
यदि दूसरी मरकरी आप इसमें डाल दोगे बाजू में तो वो भी उसको भी लपेट करके एक बड़ा सा गोला बना लेगी और वहीं पर बैठ जाएगी। तो कह रहा कि ऐसा क्यों हो रहा है? तो मैंने आपको पढ़ाया था एडहेसिव फोर्स, कोहेसिव फोर्स। देखिए कांच और ग्लास में, यानी कि वाटर ग्लास पेयर में, वाटर ग्लास जो पेयर है उसमें जो एडहेसिव फोर्स है वो कोहेसिव फोर्स से क्या है? ज़्यादा है।
ज़्यादा है।
समझ गए ना?
यस।
मतलब इनकी दोस्ती वाटर और ग्लास की क्या है? ज़्यादा है, इसलिए वाटर ग्लास के ऊपर फैल जाता है। क्या हो जाता है? वाटर ग्लास के ऊपर फैल जाता है और ग्लास को गीला कर देता है।
फैल जाता है।
क्या कर देता है? ग्लास को गीला कर देता है।
गीला।
परंतु यहाँ पर देखिए ये मरकरी है, तो मरकरी अपने खुद के मरकरी एटम को ज़्यादा प्यार करेगा। मतलब कि मरकरी मरकरी का जो कौन सा फोर्स है? कोहेसिव फोर्स।
Cohesive force.
मरकरी का जो कोहेसिव फोर्स है, है ना, मरकरी का कौन सा force? cohesive Force.
Cohesive force.
Mercury और वाटर के एडहेसिव फोर्स से ज़्यादा है, मतलब मरकरी वाटर को बिल्कुल नहीं पसंद करती है। समझ में आ गया ना? तो यहाँ पर कोहेसिव फोर्स ज़्यादा है और एडहेसिव फोर्स कम है, और यहाँ पे एडहेसिव फोर्स ज़्यादा है।
Yes sir. कम।
तो देखिए यहाँ पर लिख दिया मैंने, हाँ जी, क्या लिखा हुआ है? Water in a clean glass, the angle of contact for water glass pair is acute angle. मैंने बताया था जिनमें कोहेसिव एडहेसिव फोर्स ज्यादा होता है उनमें क्या ज्यादा होता है? एक्यूट एंगल होता है, is acute angle. Hence the water spread over the surface of glass. The angle of contact for mercury glass pair, the angle of contact is obtuse angle. मैंने बताया था कि मरकरी और ग्लास के जोड़े के लिए मैंने लास्ट क्लास में आपको पढ़ाया था एक्यूट एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल। ये ग्लास है और इसके अंदर मरकरी को आप भर देंगे तो कुछ इस तरीके से मरकरी सेट हो जाती है, मतलब पानी ग्लास से दूर जाना चाहती है। तो देखिए एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट मैंने बताया था ना, ये देखिए ये वाली सरफेस और ये अंदर वाली सरफेस, इसके बीच का जो एंगल बनता है वो क्या कहलाता है? Angle of contact. तो ये एंगल क्या है बोलो? ऑब्ट्यूज। कैसा एंगल है?
Obtuse
obtuse. Obtuse angle कब लगता है? जब जहां पर को कोहेसिव फोर्स ज्यादा होता है। कौन सा फोर्स ज्यादा होता है?
Cohesive
मतलब अपने का अपने से प्यार ज्यादा होता है, समझ गए ना। तो मरकरी का मरकरी से प्यार ज्यादा होगा। ये देखो, hence mercury, yes, mercury glass pair the angle of contact is obtuse angle, hence the mercury tries to contract, मतलब सिमटना चाहती है। क्या करना चाहती है?
सिमटना।
And acquire the shape of the drop, और ड्रॉप का शेप बनाना चाहती है। So the angle of contact becomes obtuse angle. इसलिए मरकरी का जो एंगल बनेगा, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट बनेगा, वो कैसा बनेगा?
Obtuse angle.
Obtuse angle, ठीक है ना। चलिए ये हो गया। अगला, what is Pascal's law. Pascal's law मैंने आपको पहले ही बताया था। अब स्टेट एंड प्रूव it, तो स्टेट तो मैं पहले कर चुका हूं, अब प्रूव करना आपको बताऊंगा। In a close liquid, in a close liquid याद रखना, और स्टैटिक लिक्विड मतलब रुका हुआ, static close liquid, the pressure applied at any part is equally transmitted in all direction. भैया अगर कोई लिक्विड क्लोज है मतलब बाहर से कोई आ नहीं रहा पानी, ना अंदर से कोई बाहर जा रहा है। सुन रहे हैं आप लोग भाई साहब?
Yes sir.
यदि आपके पास कोई क्लोज लिक्विड है मतलब पानी ना अंदर से बा-, बाहर जा रहा ना बाहर से अंदर आ रहा, तो जो आप प्रेशर इसमें अप्लाई करेंगे वो प्रेशर जितना आपने अप्लाई किया है वो हर एक पॉइंट पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। मतलब इसका इस, इस आपने बाहर से क्या लगाया, पी लगाया, तो इसके पास जितना था उसके ऊपर इसको कितना मिल जाएगा, इसको भी कितना मिल जाएगा P, इसको भी कितना मिल जाएगा पी।
P P
ये कहते हैं पास्कल्स, है ना, कि applied pressure in a close liquid, the apply, है ना, the pressure applied at any part, चाहे कहीं अप्लाई करो, equally transmitted in all direction and in the same amount, सबको मिलेगा।
amount
समझ गए ना। दूसरा, if a water is in equilibrium, if a water is in equilibrium, equilibrium यदि कोई वाटर जो है इक्विलिब्रियम में है, then the pressure in every part of it is equal.
equilibrium
अगर कोई वाटर इक्विलिब्रियम में है तो उसके हर पार्ट का प्रेशर जो होगा वो क्या होगा बेटा, equal होगा।
equal
समझ गए ना, हर पार्ट का प्रेशर इक्वल होगा। इक्विलिब्रियम का मतलब होता है, इक्विलिब्रियम का मतलब होता है जिस पर लगने वाला नेट फोर्स जीरो होता है। क्या होता है?
zero
net force zero होता है।
है ना? इक्विलिब्रियम का मतलब होता है F net equal to zero. याद रखिएगा, मैंने फोर्स इक्वल होने की बात नहीं करी है, मैंने प्रेशर के इक्वल होने की बात करी है। प्रेशर अलग, प्रेशर इक्वल होता है मगर फोर्स नहीं होता, समझ गए ना?
नहीं होता।
And if water is in equilibrium then the pressure in it every part is also equal, ठीक है ना? बट मैं कहूँगा आप इस वाले डेफिनेशन से जाइए, क्योंकि ये डेफिनेशन कंडीशनल है। ये वाले डेफिनेशन सबसे बेस्ट है कि अगर आपने बाहर से किसी बैलून को दबाया तो उसमें जो प्रेशर होगा वो एक एक ईच एंड एवरी पार्ट पे क्या हो जाएगा, शेयर हो जाएगा। समझ में आया बच्चों?
Yes sir.
अब आइए हम डिडक्शन करते हैं पास्कल लॉ का। पास्कल लॉ को हम डिराइव करने यहाँ पे जा रहे हैं, ठीक ना? हम यहाँ पर क्या करने जा रहे हैं, हम पास्कल लॉ को Derive करने जा रहे हैं।
Drive.
पास्कल लॉ को देखिए हम कैसे डिराइव करेंगे, है ना, कि पास्कल लॉ को हम किस तरीके से डिराइव करते हैं। ये देखिए direction of Pascal law. Consider two point O one and O two inside a liquid. ये देखिए दो पॉइंट आपने ओ वन और ओ टू बना लिए हैं, है ना। ये ओ वन पॉइंट है और ये कौन सा पॉइंट है, ओ टू पॉइंट है। ये देखिए consider two point O one and O two inside a liquid. Now imagine a right circular cylinder with O one O two as axis. अब बेटा ओ वन और ओ टू को लेकर के जाती हुई एक एक्सेस कंसीडर कर लो। ये ओ वन ओ टू से जाती हुई क्या कंसीडर कर दो, एक्सेस, और उसके ऊपर एक सिलेंडर बना दो। Consider a right, right cylinder, right circular cylinder with O one O two axis, its face end with circular end O one and O two, और यहाँ पर ये लगा दिया। बोलो ठीक है, समझ में आ गया? ये क्या बना लिया बेटा आपने, अंदर सिलेंडर बना लिया।
Yes sir.
क्या बना लिया आपने, cylinder.
Cylinder.
The liquid inside the cylinder is equilibrium. अब भैया देखो एक चीज सुनो, जब किसी आप बंद वेसल में पानी को रख दो, पानी को रख दो, क्या इधर का पानी इधर आता है?
रख
नहीं। क्या इधर का पानी इधर जाता है?
नहीं।
नहीं जाता है। मतलब और कोई पानी ऊपर का पानी क्या नीचे आता है? नहीं। क्या नीचे का पानी ऊपर जाता है? नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं।
किसी भी प्रकार की मूवमेंट नहीं होती है, किसी प्रकार की मूवमेंट नहीं होती है।
नहीं होती।
इसका मतलब क्योंकि पानी के हर एक पार्ट में लगने वाला नेट फोर्स कितना भैया, जीरो।
Zero.
समझ गए ना?
Yes sir.
और पानी जानते हो फ्लूइड जो होता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करता है। तो यदि पानी के अंदर प्रेशर डिफरेंस होता, पानी के अंदर प्रेशर डिफरेंस होता, अगर पानी के अंदर प्रेशर डिफरेंस होता भाई साहब, तो अंदर ही सुनामी क्रिएट हो जाती।
डिफरेंस हो।
मतलब आप गिलास के अंदर पानी रखते और यहाँ से लहरें चल करके आती इस तरफ या उस तरफ से इस तरफ, फिर आपको बड़ा मजा आता, पानी के अंदर गिलास के अंदर सुनामी चल रही जिसको तुम पीने वाले हो, और फिर तुम्हारे पेट में आ जाता तो पेट के अंदर सुनामी चलती, क्योंकि प्रेशर हाई, कोई भी लिक्विड होता है वो high pressure to low pressure भागता है। कहाँ जाता है?
High pressure to low pressure.
High pressure to low pressure. जहाँ पे प्रेशर हाई है और जहाँ पे प्रेशर लो है, ऑटोमेटिकली वहाँ पे फोर्स लगता है। समझ गए ना?
Yes.
जैसे आप अपने मुंह में बहुत जोर से फोर्स भर लो, प्रेशर कर लो, और फिर खोल दो एकदम से, तो गैस निकलेगी बाहर। क्यों? क्योंकि आपके मुँह के अंदर का प्रेशर हाई था और बाहर का प्रेशर क्या है, लो है, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर गैस निकलेगी। समझ में आ गया जी? यस। तो इन अकॉर्डेंस, तो the liquid inside the liquid is cylinder is equilibrium, therefore the force exerted by the outside liquid, ये देखिए अब the liquid inside the cylinder is equilibrium, ये लिक्विड जो है वो क्या है, इक्विलिब्रियम है, therefore force exerted outside the liquid in the inner liquid will be perpendicular to the surface. ठीक है, the liquid inside the cylinder is in equilibrium, therefore force exerted by the outside liquid in the inner liquid will be perpendicular to the surface in accordance with the forces acting on the end faces of the cylinder O1 and A2. A center will be perpendicular to the them. If the forces acting on the face O1 as center is F1, then अब देखो भैया, देखिए ये जो सिलेंडर है, यदि आप इसके इक्विलिब्रियम की बात करो तो इसका रीजन क्या है, जितना ऊपर का फोर्स होगा उतना नीचे का फोर्स होगा, क्योंकि लिक्विड में जो भी फोर्स लगता है वो परपेंडिकुलर लगता है। लिक्विड के अंदर जो भी फोर्स लगता है, लिक्विड जो भी फोर्स लगाता है वो कैसा लगाता है, परपेंडिकुलर लगाता है। अब आप देखिए भैया, ये तो चलो एक दूसरे को न्यूट्रल कर दिए, अब हम इधर की बात करते हैं, इस वाले में आते हैं। तो इस वाले वॉल का एरिया यदि ए है तो इस पर लगने वाला फोर्स कितना होगा बोलो, एफ वन। कितना होगा, एफ वन।
F
अब हम जानते हैं कि प्रेशर पी वन है यहाँ का, प्रेशर कितना है, पी वन।
yes sir.
तो P one is equal to F one upon area A है, क्योंकि ये बिल्कुल एक यूनिफॉर्म सिलेंडर है तो इसका एरिया ए।
P one.
तो मैं लिखूंगा P one is equal to F one force upon area. So यहां से भैया एफ वन की वैल्यू निकाल लिया, एफ वन इक्वल टू बोलिए पी वन इंटू ए, पहला फोर्स आ गया, बोलिए आया कि नहीं आया, F P, F one equal to P one into A, बिल्कुल सही है, ये आ चुका है।
Yes sir.
इसी तरीके से जो दूसरा फेस है सिलेंडर का, ये वाला, यहां पर भी भाई साहब नॉर्मल फोर्स लगेगा एफ टू, और यहां पर प्रेशर कितना मान लिया अपन ने, यहां पर भी अपन ने प्रेशर मान लिया है P To P to, और एरिया तो ए ही है, तो एफ टू कितना आ जाएगा, एफ टू इक्वल टू हो जाएगा P two into A, P two into A.
F two. A two. A.
देखिए अब ध्यान से हो क्या रहा है, एक फोर्स यहां से लग रहा है, एक फोर्स यहां से लग रहा है, और आपको पता है कि अगर कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, अंदर किसी भी प्रकार की सुनामी नहीं आ रही है, किसी प्रकार का मूवमेंट नहीं है, मतलब नेट फोर्स कितना है भाई साहब, जीरो है।
यहाँ से लग रहा है।
एफ नेट इक्वल टू कितना है, जीरो।
Zero.
एफ नेट जीरो मतलब left force equal to right force, मतलब लेफ्ट फोर्स कितना है भाई साहब, P two A, F two equal to F one.
Right four.
लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो?
Yes sir.
इधर का फोर्स इक्वल टू उधर का फोर्स, तो F two equal to F one. F two कितना है भाई, P two A, F one कितना है, पी वन ए, एरिया से एरिया कैंसिल, कितना आ गया, P two equal to P one.
Cancel. P
यही पास्कल लॉ है कि किसी क्लोज कंटेनर के अंदर हर पॉइंट पर प्रेशर क्या होता है, इक्वल होता है। क्या होता है, चाहे कहीं का आप प्रेशर निकाल लो भाई साहब।
इक्वल हो गया।
हर पॉइंट का प्रेशर क्या होता है? इक्वल होता है।
इक्वल होता है।
Therefore pressure at O one and O two are equal.
Equal.
अगर प्रेशर इक्वल ना होता तो यदि ऊपर और नीचे का प्रेशर अलग अलग होता तो सुनामी चलने लगती। क्या चलने लगती?
सुना।
सुनामी चलने लगती। यदि इधर इधर का होता तो भी सुनामी चलने लगती, मतलब बहुत तेजी से पानी इधर इधर झटकोरने लगता।
Yes sir.
ठीक है जी भाई साहब, आ गया समझ में, Clear है ना?
Yes sir.
अब चलिए देखते हैं अगला question number eight. Soaps and detergent are helpful in cleaning the clothes. Soap और डिटर्जेंट क्या होते हैं? हेल्पफुल होते हैं क्लीन करने। भाई सोप और डिटर्जेंट करते क्या है? मैंने आपको बताया था, जो बेटा जैसे ही कपड़ा है, कपड़े के साथ डर्ट चिपकी हुई है, ये देखिए शर्ट है, शर्ट के इस प्लेस पर क्या चिपकी हुई है? डर्ट चिपकी हुई है। आप इसको पानी से रिंस करोगे तो पानी जो होता है बेटा, पानी के ऊपर सरफेस टेंशन ज़्यादा होता है। पानी के जैसे दो मॉलिक्यूल हैं, ये एक दूसरे का हाथ पकड़ के खींच रहे हैं, छोड़ेंगे ना साथ तेरा, ऐसे, समझ गए ना? दोनों एक दूसरे को खींच करके बैठे हुए हैं, समझ में आया?
Yes sir.
और ये डर्ट के पास में आए, निकालने आए थे, मालिक ने डाला पानी डर्ट के ऊपर, साए, तो इन लोगों ने दोनों डर्ट यहाँ नीचे बैठा हुआ है, ये नीचे, तो ये आए दोनों ऊपर से मूव करते करते यहाँ निकल गए, नीचे आ गए, मगर गाना गा रहे थे वही, छोड़ेंगे ना साथिया हाथ तेरा मरते दम तक, बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
Dirt वहीं का वहीं रह गया, डर्ट वहीं का वहीं रह गया।
वही रहे।
ऊपर से फेंके गए थे पानी, ऊपर से फेंका गया था, ऊपर से पार हो गया, क्योंकि डर्ट चिपका हुआ है, ये दोनों रेडी नहीं है कि हम हाथ छोड़ दें।
हाँ।
जब हाथ ही नहीं छोड़ेंगे तो उसको कैसे पकड़ पाएँगे? तो क्या होता है भाई साहब, दो तरीके हैं, या तो पानी को गर्म कर दो, क्या कर दो पानी को, पानी को गर्म कर दोगे तो बेटा इनका सरफेस टेंशन कमजोर हो जाएगा।
गरम कर।
क्या हो जाएगा?
कमज़ोर हो जाए।
कमजोर हो जाएगा, ये जो इनके बीच का बॉन्ड है वो थोड़ा लूज हो जाएगा, समझ गए जी।
Yes sir.
और दूसरा एक और काम कर सकते हो, इनमें डिटर्जेंट मिला दो। क्या मिला दो? तो Detergent कैसी इंप्योरिटी है?
Detergent.
नॉन वॉलेटाइल इंप्योरिटी। कैसी इंप्योरिटी है, है ना?
Non volatile.
तो इसमें जो डिटर्जेंट है ये नॉन वॉलेटाइल इंप्योरिटी है, तो जैसे ही इसको मिलाओगे तो इससे इसका वाटर का जो सरफेस टेंशन होगा वो लूज हो जाएगा। मतलब पानी में पानी के मॉलिक्यूल से जो दोस्ती थी बहुत जकड़ करके रखे हुए थे, लेयर बना करके रखे थे, एकदम स्ट्रेच करके रखे थे, वो क्या हो जाएगा? लूज हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
Loose हो जाए।
बचपन में आपने यदि देखा होगा, आप गुब्बारे उड़ाया करते थे वो पानी वाले, एक लिक्विड होता है वो एक्चुअली साबुन का सोल्यूशन होता है या निर्मा उसका शैम्पू का सोल्यूशन होता है।
यस सर.
क्या होता है?
शैम्पू का सॉल्यूशन।
तो देखा होगा ये इसमें ये बहुत आराम से स्टिर होता है, इसमें पानी मतलब बहुत लूज होता है ये सोल्यूशन, चिपचिपा टाइप का होता है, बिल्कुल लूज हुआ करता है।
Yes sir.
मगर पानी जो होता है हार्ड होता है।
Yes sir.
आप अगर पानी में चम्मच को यहाँ से यहाँ ले जाएंगे तो आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, मगर इसी साबुन के सोल्यूशन में आप चम्मच को यहाँ से ले जाइए, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि इसकी लेयर कम मजबूत है। इसकी लेयर कैसी है?
कम मजबूत है।
कम मजबूत है लेयर, मतलब इसका सरफेस टेंशन कम है। सरफेस टेंशन तो भैया यही होता है कि जब आप साबुन मिला देते हैं तो सरफेस टेंशन कम हो जाता है, और जब साबुन मिला करके सरफेस टेंशन लूज हो जाता है तो ये लूज सरफेस टेंशन के साथ जाते हैं तो उसके कपड़े के अंदर जो डर्ट होती है ना उसको भी अपने साथ लपेटे में खींच करके ले आते हैं।
कम है। ले आते हैं।
आई बात समझ में ना? तो लिखा हुआ है वॉलेटाइल मतलब जो भाप बन के उड़ जाए और नॉन वॉलेटाइल मतलब जो भाप बन के ना उड़े।
सर वॉलेटाइल मतलब क्या क्या होता है?
The soap of और डिटर्जेंट रिड्यूसेस, मैं क्वेश्चन नंबर एट का जवाब देता हूँ कि
सर उसको तो इवेपोरेशन भी कहेंगे।
हाँ उसको इवेपोरेशन प्रोसेस है, बट सबस्टांस की जब बात होती है तो उसको हम वॉलेटाइल नॉन वॉलेटाइल बोलते हैं। The soap और detergent reduces the surface tension of water, therefore soap solution can penetrate deep into the pores. जो सोप सोल्यूशन होता है, पहले क्या था, ये अलग-अलग बिल्कुल जोड़े थे कपड़े, या ये डर्ट बैठा हुआ ये जा ही नहीं रहे थे, मगर जैसे ही तुमने इनका बॉन्ड कम किया ये ऊपर से नहीं निकल गए, इसको जा करके नीचे से उखाड़ दिया, समझ गए ना, इसको Penetrate कर दिया, नीचे जाके घुस गए, उसको निक-, निकाल दिया।
Yes sir. Yes sir.
Therefore soap solution can penetrate deep into the pores, pores के अंदर कपड़े के रेसे रेसे के अंदर घुस जाते हैं, where water can not normally reach, जहाँ वाटर नहीं जा सकता था, Normally water नहीं जा सकता था।
Yes. Yes.
जैसे एक छोटा सा गेट बना हुआ है और तुमने कसम खा के रखी कि हम दोनों दोस्त जाएँगे तो एक साथ ही निकलेंगे, और भैया उसकी जगह ही नहीं इतनी कि एक साथ चले जाओ, तो दोनों या तो हाथ छोड़ के जाओ, तुम्हारा सरफेस टेंशन इतना स्ट्रांग है कि हाथ छोड़ोगे ही नहीं, तो मैं क्या करूँगा, मैं डाल दूँगा निरमा बहुत जोरों का, समझ गए ना, या आग लगा दूँगा गेट के पास, लो जाके दिखाओ, तो हाथ छोड़ करके बोले भैया जान बचाओ, पहले तुम निकलो फिर हम निकले।
Yes sir. Yes sir. Yes. Yes sir. Yes sir.
तो ऐसे यहाँ पर कर दिया गया है, where water can not normally reach thus dirt and dust are removed. इस तरीके से यदि आप डिटर्जेंट कर देंगे तो पानी जहाँ नहीं घुस पा रहा था वहाँ कौन घुस जाएगा, साबुन के साथ पार्टिकल, समझ गए ना, साबुन घुस जाएगा वहाँ पे और उसको रिमूव कर देगा, ठीक है ना, clear हो गया।
Yes sir. Yes sir. Yes yes
मतलब वाटर का सरफेस टेंशन रिड्यूस हो जाता है, साबुन नहीं घुस जाएगा, वाटर का सरफेस टेंशन रिड्यूस हो जाएगा, तो अब जो वाटर नहीं जा पा रहा था अब वो चला जाएगा, ठीक है।
yes sir.
अगला, why what why the farmer plough the field after rain, है ना, plough the field after rain, इसको प्लू प्लफ बोलते हैं। जो व्हाट भैया बारिश गिरने के बाद जो होता है, बारिश गिरने के बाद जो फार्मर हुआ करते हैं वो खेत को जुताई कर देते हैं, समझ गए ना, बारिश गिरने के बाद खेत को जोत देते हैं।
Yes sir.
तो होता क्या है, बारिश के समय में छोटी-छोटी कैपिलरी बन जाती है भैया, छोटी-छोटी क्या बन जाती हैं, Capillary, ऐसी, ये ऑटोमेटिकली बारिश में तैयार हो जाती हैं।
Capillary.
अब यदि आप इनमें बीजारोपण करोगे तो इनके अंदर बीज आकर के घुस जाएगा, बोलो हाँ है ना, और वो ग्रो नहीं हो पाएगा, उसको न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाएँगे नीचे से।
Yes sir.
इसलिए इन कैपिलरीज को ध्वस्त करने के लिए, इनको निपटाने के लिए इसके ऊपर प्लूइंग की जाती है। When the field are ploughed the capillaries of earth broken, capillaries of earth broken, छोटी छोटी जो कैपिलरी बनी होती हैं, है ना, And the underground water remains there which is used by the plant.
Broken.
समझ गए ना, कैपिलरीज ब्रोक हो जाती हैं और जो अंडरग्राउंड वाटर होता है उनके अंदर पानी जो भरा होता है रिमेन देयर, और वो जो पानी होता है वो फसल को ग्रो करने में प्लांट के द्वारा यूज कर लिया जाता है, प्लांट के द्वारा।
Yes sir. यूज कर लिया जाए।
आ गई बात समझ में?
Yes sir.
हाँ, तो when the fields are ploughed the capillaries are earth broken, है ना, under the ground, underground water remains there which is use by the plant. तो इसलिए बारिश के बाद जो होते हैं फार्मर जो होते हैं किसान को प्लू करते हैं। चलिए अगला, न न न न न, यस, ये अभी बाद में करूंगा, ड्यू कर दो इसको क्वेश्चन नंबर टेन को, ठीक है।
Yes sir.
अगला क्वेश्चन है भाई साहब, अगला क्वेश्चन मस्त है, एग्जाम में आता है। What are the factor affecting the surface tension? पानी सरफेस के टेंशन को खींचने के लिए कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं? सरफेस टेंशन को कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं? How they influence the surface tension. तो चलिए देखते हैं surface tension. Number one, surface tension को इफेक्ट करने वाले substance dissolved in the liquid. The substance which are highly soluble, highly soluble in the liquid increases the surface tension.
Soluble.
अगर कोई चीज सोल्यूबल है पानी में जो घुल जाती है वो सरफेस टेंशन को, हाँ जल्दी घुल जाती है, हाईली सोल्यूबल बहुत घुलती है, वो सरफेस टेंशन को बढ़ा देगी।
जल्दी घुल जाती है।
आप पानी ले लीजिए और पानी में खूब सारा नमक डाल दीजिए, पानी में खूब सारा क्या डाल दीजिए, पानी, पानी में नमक सोल्यूबल है, नमक क्या है, सोल्यूबल है, आराम से घुल भी जाएगा।
नमक। बहुत घुल जाएगा।
और आप उसके बाद देखिए जो सरफेस टेंशन होगा, जो सतह होगी ना, वो बहुत मजबूत हो जाएगी। क्या हो जाएगी? बहुत मजबूत हो जाएगी, सरफेस टेंशन बढ़ जाएगा।
मजबूत।
सरफेस टेंशन क्या हो जाएगा?
बढ़ जाएगा।
बढ़ जाएगा। दूसरा, अगर आपके पास जो चीज है वो इनसॉल्यूबल है, मतलब घुलने वाली नहीं है, तो सोल्यूबल अगर है तो सरफेस टेंशन क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा।
बढ़ जाएगा।
और अगर इनसॉल्यूबल है तो सरफेस टेंशन कम हो जाएगा।
घट जाएगा।
जैसे मिट्टी का तेल डाल दीजिए जो पानी में इनसॉल्यूबल है, पानी में नहीं घुलेगा, तो पानी का जो सरफेस टेंशन होगा वो कम कर देगा।
नहीं घुलेगा। अलग अलग हो जाएगा।
क्या कर देगा? पानी का सरफेस टेंशन कम कर देगा।
कम कर।
इसीलिए मलेरिया के मच्छर को, डेंगू के मच्छर को मारने के लिए पानी जब जगह भर जाता है बरसात वगैरह में, तो कहते हैं कि मिट्टी के तेल का छिड़काव कीजिए, जिससे कि पानी की लेयर के ऊपर तो मलेरिया, सरफेस टेंशन के कारण मलेरिया के बच्चे हो जाते हैं, मगर जैसे ही आप इनमें मिट्टी के तेल का छिड़काव करेंगे तो सरफेस टेंशन कम हो जाएगा, तो बच्चे जो हो गए थे ऊपर वो नीचे जाके डिप कर जाएंगे, डूब के मर जाएंगे। समझ में आ गया जी?
Yes sir.
Yes yes, the substance which are highly soluble in the liquid, liquid increases the surface tension, while the insoluble substance decrease the surface tension. Second, contamination यानी गंदगी। Dust particle, oil, grease decrease the surface tension of the liquid. Dust particle, oil हो गया, ग्रीस हो गया, ये सब क्या करते हैं? डिक्रीज करते हैं। अगला, टेम्परेचर ऑफ द लिक्विड, मैंने बताया था ना, गर्म पानी का सरफेस टेंशन कम होता है, गर्म पानी का सरफेस टेंशन कम होता है, मतलब जितना टेम्परेचर आप बढ़ाएंगे सरफेस टेंशन उतना कम होता जाएगा।
Yes sir.
इसीलिए गर्म सूप अच्छा लगता है, गर्म चाय अच्छी लगती है, क्योंकि इनका सरफेस टेंशन कम होता है और ये हमारे गले से उतर जाते हैं।
Yes. Yes sir.
समझ गए ना?
Yes sir.
ठंड का समय, इस समय पानी भी बड़ा दिक्कत करता है पियो तो ठंडा पानी। बोलो भाई साहब, जो नॉर्मल पानी नल से निकलता है उसको पियो तो ऐसा लगता है भैया गले के नीचे उतरेगा नहीं, क्योंकि सरफेस टेंशन बहुत तगड़ा हो जाता है।
Yes sir. Yes sir. नहीं उतरेगा। झंझनाहट बहुत तेज होती है।
हाँ तो generally on increasing the temperature surface tension decreases according to the formula. देखो भैया टेम्परेचर के साथ सरफेस टेंशन का फार्मूला, टी नया वाला tension equal to zero temperature पर tension bracket one minus alpha into T. T क्या है? चेंज इन टेम्परेचर है। चेंज क्या है? चेंज इन टेम्परेचर।
टेम्परेचर।
ये क्या है? सरफेस टेंशन नया वाला। ये क्या है? Surface tension zero degree Celsius वाला। समझ गए ना?
Yes
surface tension alpha यानी कि कहलाता है टेम्परेचर कोफिशिएंट, है ना? और T क्या होता है?
yes sir.
चेंज इन टेम्परेचर। टी क्या होता है? चेंज इन टेम्परेचर।
टेम्परेचर.
तो ये फार्मूला ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, आना वाना कहीं नहीं है। चलो ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही कंक्लूड करते हैं, आगे कल करेंगे।
Sir time हो गया।
Thank you.